हमारे यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर में आपका स्वागत है इस चैनल के माध्यम से हम सनातन धर्म और संस्क्रीत से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां आप तक महुचाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और महत्वपूर्ण जानकारियों का आनंद उठाइए काशी पंचांग की अनुसार आज इनांक 11 जुलाई 2022 दिन सुमबार है शक समबत 1944 विक्रम समबत 2089 आज आशाण मास के शुक लपक्स की द्वादशिति थी प्रातह सात बजकर तेईस मिनट तक रहेगी उसके बाद त्रयोदशिति थी रात में पांच बजकर दो मिनट तक रहेगी और उसके बाद चतुरोदशिति थी रहेगी नकसत्र जेश्ठा रात में तीन बजकर एक्कीस मिनट तक है उसके बाद मूल नकसत्र है सूरियोदय पांच बजकर शोलह मिनट पर होगा जबकि सूरियास्त छे बजकर चबवालीस मिनट पर होगा आज शिशुतामबोल भक्सन घुम्मु पेवेशन गो क्रै विक्रै और धन्न छेदन के लिए मुहुर्थ है आज सूम प्रदोश्वरत है हर महीने के दोनों पक्सों की सायम कालीन त्रयोदशी को प्रदोश्वरत किया जाता है प्रदोश्वरत भगवान शंकर को अत्यंत ही प्रिय है इस व्रत को करने से शिवप्रसन होते हैं तथा वरती को सभी सांसारिक सुखों की प्राप्ति के साथ उत्रप्राप्ति का वर्भी देते हैं। इसके साथ ही अगर किसी खास दिनी हवरत आता है तो उस दिन से संबंधित देवता का पूजन करना अतिलाभदाई माना गया है। स्वमवार के दिन पढ़ने वाले प्रदोष को स्वम प्रदोष कहा जाता है। धर्मशास्त्रों के नुसार स्वम और शनी प्रदोश का व्रत सभी प्रदोशों में सबसे कम बार आता है इसलिए इस व्रत की महिमा और बढ़ जाती है प्रदोश काल में भगवान शिव को पंचामर से स्नान कराएं सावुत चावल की खीर और हल भगवान शिव को अरपन करें वहीं आसन पर बैठ कर पंचाकसरी स्तोत्र का पाट करें स्वम प्रदोश का वरत करने से सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है और रोगों का नाश होता है। आज से चातुरमास के यम नियम और सैयम प्रारंब हो रहे हैं। आज से शाक त्याग वरत भी शुरू हो रहा है। चौमासे में भगवान विष्णु सोये रहते हैं। इसलिए शास्त्रा अनुसार मनुष्य को भूमी पर शयन करना चाहिए। इसके साथ ही सावन में साग, भादों में दही, क्वार में दूध, और कार्तिक में दाल का त्याग कर देना चाहिए। इन चार महीनों के दोरान विवाह आधी मांगली कार्य नहीं होते हैं। आज सुमवार है और सुमवार के दिन पूरवशा की आत्रा नहीं करनी चाहिए। सुमवार को घर से निकलने से पहले दरपण में चेहरा देखना चाहिए। तो ये थाज का पंचांग धर्मा और संस्क्रीत से जुड़े महत्त्व पुर्ण जानकारियों के लिए देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर।